कान्हा की नगरी मतुरा में एक बार फिर से कोरोना अपने पैर पसारने लगा है यहाँ प्रती दिन कोरोना की मरीजों की संख्या में वरीधी देखने को मिल रही है अगर वर्तमान में बात करी जाए तो पॉजिटिव मरीजों की संख्या 12 है इस संबंद में और अधिक जानकारी देटे हुए CMO डॉक्टर अजय वर्मा ने इस विशे में अधिक जानकारी दी है है कि वाइरस कभी मरता नहीं है रूप बदलता है यह अच्छी बात है कि वत्मान जो रूप कोविद के सामने आ रहा है बहुत हल्की हल्का है हमारे आयू के अगर हम देखे हैं तो जत्तर साल के वी लोग हमारे पॉस्टिव आ रहे हैं और पंदे साल के बच्चे भी पॉस्टिव आ रहे हैं लेकिन अच्छी बात यह है कि सभी को हो माइस ओलेजर में जो रैबिट रैस्पॉंस की जारा देख्वाल करा रहते हुए हम सभी को सुद्टिव थिख हमारे ट्रशियों सुरह हैं यह यह ईक्ति बात है कि अगर आज की बात करऊं मैं तो तकल हमारे 18 के सिचे ए उकटिव 1 के सभी तारज और 8 और 2 पारे दुर्र ट्रम के चिकस्तों को तो दोरह देखिया गया है लगातार उं पर निघ्वाह सब्सक्राइब करना है और पंचाहिती राज से लगातार चल लई है तो कहना यहीं चाहूंगा कि कोविड है अभी नहीं गया कि कभी को एक ही संदेश नियम फॉलो करना है वो है कोविड सब्सक्राइब वाइरल डिसीज है एक से दूसरे में रेस्टाइट टेक से पहलती है इसके रिए जरूरी है कि हम लोग डिस्टेंस फॉलो करें एक दूसरी बना करें मास पैन करें सैनिटाइजिशन कर यूज करें हाथ रोने की प्रिक्रिया को पर दरार रखतें बचाओ यह साधन है तो ना मत्तान कर्वियों के लिए कि बचाओ के निये मास और सटाइजर दिये जाने के लिए उन देश आये अब वह विवस्था की जाएगी और उनको भी कोविट से बचाओ का तादर उपर कराई जाएगी इसके नियुक्त पर्फ़ी के लिए पुछ जारी की चाहिए जारी मंदान कर्वियों के लिए वह लोगी मास लगा करें तो यह उनकी अपनी श्रुक्ता है इसके ने देश पहले सी निर्गत कराई जा जोग है जिलादिकारी महोजे से पर आच्यात्मिक नगरी भी है और आच्यात्मिक तोर पर भी लोग यहां आप देख रहे हैं विल्ड काफी आ रही है ऐसे में बांगे ब्यारी मंदर से तो मंगर प्रसाशनों की ओड़ते आदेश जारी कर दिए गए हैं आप देख रहे हैं कि यह एक बेरिकेटिंग और यह सब विवस्ता यह सोचल डिसेंसिंग के लिए बनाई गई है वील्ड एक साथ इकट्टी ना हो इस सब की विवस्ता की ने सभी हमारे प्रसाशन मुश्ताइद है और त्यारी भी चल नहीं है और आप देखेंगे जन्पद आजपास के जल्पद हैं उसमें केसिस की संक्या काफी जादे आ रहे हैं लेकिन मत्रा में अभी भी इसनी साथ इकट्टा होने के बाद विवस्ताइब की द्यासर नहीं हा रहे है उसका कारण है कुछ यही है कि पुरिश परशाशन की मुश्ताजी की कारण सोशल डिसेंसि अभी भी काफी हर्त तक बरकरार करार रहे हैं अभी भी है ऐसे में क्या को जन अपील करना चाहेंगे बस एक ही जन अपील है कि जो प्रोटोकॉल है जो हमने गंभी था इस वाइरस का असर उस दौरान भी हमने वहीं फॉलू किया का मास लगाना सोशल डिसेंसिंग आज भी यूपी के बुलंद शहर के राजघाट पर गंगा जन मोचसौ मनाया गया जानकारी के लिए बता दे कि काशी की तरज पर राजघाट में की गई गंगा पुजा, दुगधा भी शेक और आर्टी भी की गई इस दौरान स्रद्धालूओं की भारी भीड भी चुटी अचार वेद की रिचाओं का स्वाक्याए करने वाले वेदिक वित्वन छोटे-छोटे बटक वित्यार थी कर लगभग एक हजार की संख्या में रामघाट से लेकरके अवंत्कादेवी धाम तक नित निवास करके माघरवा के तोलो टाइम संध्या दंदर करते हैं समाजवादी पार्टी के राष्ट्री अध्यक्ष चौधरी हरेंद्र मलिक ने कहा कि देश में 2024 के चुनाव में भाजपा को आने से यदि कोई रोक सकता है तो वह सपा और रालोद का गटबंदन है उन्होंने गटबंदन की तीन महाशक्तियों का जिक्र करते हुए स्वर्गिया के स्थान पर मुलायम सिंग को मरहूम मुलायम सिंग तक बता डाला जाने के लोगों सवाल सोदू का नहीं है आदिल का सवाल नहीं है सवाल इस मुल्ग के आइन को बचाने का सवाल है इस मुल्ग के संविदान को बचाने का सवाल है जहां पुलिश अभिरक्षा में लोगों का कतल कर जिया जाए और उस कतल को साथ दिन तक दस दिन तक बे सर्मी के साथ दिखाते रहें दिना इस परवाखे किये कि कोई कम्जोर दिल का आदमी देख लेगा तो उसकी जीनदगी भी जा सकते हैं उसकी जान जा सकते हैं कि हमारे हिंदुस्तान के इत्याद में कमिश्पर कार खतल कार लाइंड वीडियो नहीं दिखा दो अपराधिक परश्क मूवी के विक्ति चलेगी हमने कुछ नहीं के प्रंकु तीन पैदा होगे चिंटा कमिश्क दो गए तीन पैदा होगे तो अपराधिक तो एक बढ़गा पर सवाल अधालत के उपर खड़ा हुआ